Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I will be teaching you the remaining part of Indian National Movement, right? तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। कल तक हमने किया था 1905 हमने कंप्लीट किया था, Partition of Bengal भी कंप्लीट किया था, ठीक है। रीजंस भी मैंने बताया था कि Partition of Bengal का क्या दिया था, ऑफिशियल रीज़न क्या था और एक्चुअल रीज़न क्या था। तिलक के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि तिलक ने क्या, कौन से न्यूज़पेपर्स लिखे थे, मराठा क्या था वो किस लैंग्वेज में था, केसरी क्या था किस लैंग्वेज में था, ठीक है। आज हम उससे आगे हम स्टार्ट करने वाले हैं। I am presenting this lecture series through triple S, one of the best platform for free education, right. तो सबसे पहले आप ये लाइक सब्सक्राइब करो चैनल को और लाइक भी करो इस वीडियो को, सबसे पहले लाइक करके रखो, राइट। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो हम जाएंगे आज वन कुछ थोड़ा एक और पेज था, एक सेकंड रुको, थोड़ा सा उसमें नीचे जो कल मैं पढ़ा रहा था, पॉलिसी ऑफ डिवाइडेड रूल किया था हमने, ये भी किया था, हाँ यहाँ तक मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो आज जो हम करेंगे यहाँ पर, मैंने बताया था कल आपको कि तिलक जो था ये एक एक्सट्रीमिस्ट था, इसके पास से पब्लिश पब्लिशर था दो न्यूज़पेपर्स का। एक न्यूज़पेपर जो था वो मराठा न्यूज़पेपर का नाम है और उसको इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा जाता था। दूसरा था केसरी और वो किस लैंग्वेज में लिखा जाता था, मराठी लैंग्वेज में, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो तिलक ने कितने न्यूज़पेपर ये क्या किया लिखे, आपको बोलना है। दो क्वेश्चन पूछा जाता है ये कि जो तिलक ने जो न्यूज़पेपर मराठा में लिखा वो किस लैंग्वेज में था, ठीक है। ऑप्शंस दिए होते हैं, या कौन कौन सा न्यूज़पेपर जो कि तिलक पब्लिश कर रहा था उसका एडिटर था। बात समझ में आ रही है आपको बोलना है एक मराठा है एक दूसरा केसरी है। अब यहाँ पर इन चार लीडर्स के बारे में थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा बताऊंगा क्योंकि ये भी क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। यहाँ पर मैंने चार लीडर्स के नाम बोला, मैंने लाल बोला आपको, पाल, लाल बाल और पाल बोला था मैंने, और अरबिंदो घोष। यहाँ पर दो लीडर्स है, एक है अरबिंदो घोष प्लस मैंने लिखा यहाँ पर बिपिन चंद्र पाल, बिपिन चंद्र पाल मैंने लिखा। ये रिप्रेजेंट कर रहे थे किसको, बेंग, बंगाल को रिप्रेजेंट कर रहे थे। याद रखो बिपिन चंद्र पाल और अरबिंदो घोष जो है, बिपिन चंद्र पाल, बिपिन चंद्र पाल, अरबिंदो घोष ये बंगाल प्रोविंस को रिप्रेजेंट कर रहे थे। एक और क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, जो ये अरबिंदो घोष है इसने एक, आप ये बोल सकते पब्लिश क्या किया है, आपको बोलना है new lamp for olds, new lamp फॉर ओल्ड्स, ये क्वेश्चन भी पूछा गया फॉर ओल्ड्स, ठीक है। क्वेश्चन आ जाएगा न्यू लैम्प फॉर ओल्ड्स जो है ये पब्लिश किसने किया है, आपको बोलना ये न्यू लैम्प फॉर ओल्ड जो है ये पब्लिश किया है किसने, अरबिंदो घोष ने। फिर बचा कौन, फिर लाला लाजपत राय बच रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो जो लाला लाजपत राय जो है ये पंजाब ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा था। किस ग्रुप को, याद रखना, किस ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा था, पंजाब ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा था। यहाँ तक आपको ये बात जो है याद रखना ही रखना है। I hope यहाँ तक आपको पूरा समझ आया होगा, ठीक। Surat Split है यहाँ पर, लेकिन Surat Split से पहले हमें क्या समझना है, हमें समझना है कि क्या बोलते हैं उसको, Muslim League 1906 में हमें जाना पड़ेगा, क्योंकि 1905 तो हमने क्रॉस किया है जहां से आपको क्वेश्चंस बनेंगे। अब हम क्या करेंगे, 1906 में हम जाएंगे। बात समझ में आ रही है, एक सेकंड रुको, 190 राइट। तो अब हम किस में जाएंगे, 1906 में। तो 1906 में क्या हुआ था ये हमें जानना है। 1906 में हमें जानना है कि क्या हुआ था। On December 1906 the All India Muslim League, popularly known as the Muslim League, was founded in Dhaka, British India, now in Bangladesh. December 30 1906 में क्या हुआ था, ऑल इंडिया Muslim League की फॉर्मेशन हुई है। ऑल इंडिया Muslim League, लीग का फाउंडेशन किया हो गया है, जिसको पॉपुलरली नाम दिया गया है Muslim League. कहाँ पर, ढाका में। और उस टाइम ये जो था ये ब्रिटिश इंडिया के पास था। ढाका जो था ये ब्रिटिश इंडिया का पार्ट था। मैंने कल बोला था आपको, पहले बंगाल का पार्ट था ये, बांग्लादेश, क्योंकि ढाका जो है ये बांग्लादेश का पार्ट है, ये बांग्लादेश का है, ठीक है। अभी जो है बांग्लादेश है ये। तो वहाँ पर इसको फाउंडेशन बना डाली गई है, इसको फाउंड किया गया है। क्वेश्चन आएगा कि जो Muslim League जो है इसकी फाउंडेशन कहाँ पर डाली गई है, आपको बोलना है इसकी फाउंडेशन ढाका में डाली गई है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है यहाँ पर, ये एक पॉइंट एग्जाम के लिए, ठीक। जो यहाँ पर नेक्स्ट क्या बनता है आपका question, the All India Muslim League was the first Muslim political party in India, party of India. Question आएगा एग्जाम में आपको कि मुस्लिम्स की सबसे फर्स्ट ऑल इंडिया पार्टी कौन सी थी, आपको बोलना है मुस्लिम की सबसे फर्स्ट ऑल इंडिया पार्टी जो थी that was All India Muslim League, ठीक है। मोहम्मद अली जिन्ना की मैं यहाँ पर कोई बात नहीं करूंगा, मोहम्मद अली जिन्ना को इसके साथ अभी कुछ नहीं है। जिस टाइम फाउंडेशन हो रही है किसकी, ऑल इंडिया Muslim League की, मोहम्मद अली जिन्ना को इसके साथ अभी कुछ भी नहीं है, इसका रोल अभी हम नहीं देखेंगे यहाँ पर, बस इतना आपको याद रखना है। The founders of Muslim League were, कौन कौन सा फाउंडर था जब फाउंडेशन हुई थी, जैसे मैंने कल बोला था आपको कि जब इंडियन नेशनल मूवमेंट की बात की थी, मैंने ए ओ ह्यूम की बात करी, गोप, गोपाल कृष्णा गोखले की बात की, डब्ल्यू सी बैनर्जी की मैंने बात की, एस एन बैनर्जी की मैंने बात की थी, ठीक है, बदरुद्दीन तायब जी की बात की थी मैंने, मैंने रानाडे की बात की थी, मैंने बहुत सारे लीडर्स की बात की थी जिस टाइम फाउंडेशन हुआ था किसका, इंडियन नेशनल कांग्रेस का, ठीक है। एग्जैक्टली वैसे ही जब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का फाउंडेशन हुआ था तो उस टाइम फाउंडर्स कौन कौन है इसके, किसके, ए, मुस्लिम लीग के, आपको याद रखना है ख्वाजा सलीमुल्लाह, याद रखना ख्वाजा सलीमुल्लाह एंड आगा खान, याद रखना आगा खान को साथ करो, Salimullah and Aga Khan were the founders of किसके, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। उनके साथ साथ और कौन था, ठीक है, आगा खान को याद रखना, आगा खान को मिस नहीं करना, ये पहला प्रेसिडेंट था एक्चुअली आगा खान, एक्चुअली ये पहला प्रेसिडेंट था, इसलिए मैंने यहाँ पर मेरे मुझे याद आया कि आगा खान भी था यहाँ पर, ठीक है। वकारुल्लाह मुल्क, सईद आमिर अली, सईद नबीउल्लाह खान बहादुर गुलाम, मुस्तफ़ा चौधरी, ये सभी all all India Muslim League के साथ कनेक्टेड है। इन सब का आपको नाम याद रखना। क्वेश्चन आएगा which of the following was the founder of All India Muslim League, तो इन इनका नाम आपको पता होना चाहिए। फिर जो आपको वहां पर लगेगा आपको उसको टिक करना है। मेन आपको याद रखना, आपको सलीमुल्लाह एंड आगा खान, बस दो को याद रखना ही रखना है, सलीमुल्लाह एंड आगा खान, ठीक। यहां पर जो लिखा है एक और point, the All India Muslim League was essentially a party of educated elite Muslims at least in the beginning. जैसे कि इंडियन नेशनल मूवमेंट बना, मैंने पहले बोला कि उन्होंने इसकी फाउंडेशन की है, जनरली आपको बोलना है मॉडरेट्स ने, तो मैंने ये बात भी बोली है मॉडरेट्स जनरली क्या थे, वो मुस्लिम, वो क्या थे, वो एलीट क्लास लोग थे, ठीक है, वो क्या थे, वो एजुकेटेड क्लास के लोग थे, जो कि जिन्होंने बाहर लॉ पढ़ा था, लंदन में लॉ की प्रेपरेशन की थी उन्होंने, लॉ के बारे में वो जानते थे, वो एलीट क्लास लोग थे। वही उसी तरीके से यहाँ पर आपको कंपैरिजन करना है, मुस्लिम लीग भी क्या थी, मुस्लिम लीग भी ये भी ग्रुप ऑफ एलीट क्लास था जिन्होंने क्या शुरू किया, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की फाउंडेशन डाली हुई है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। अब लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर आएगा कि क्या एम था इसका, एम, क्योंकि अगर कोई पार्टी बनाया जाता है इसके पीछे कुछ रीजन होना चाहिए ना, क्यों बनाया जाता है। जैसे हम बोलेंगे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को क्यों बनाया गया, क्योंकि जो भी उनकी ग्रीवेंसेस थी, ठीक है, वो उनको कहाँ तक लेकर जाना था, ब्रिटिशर्स तक लेकर जाना था। लेकिन मीडियम किसको बनाया गया था, उन्होंने ए ओ ह्यूम को बनाया था। उन्होंने बोला कि ए ओ ह्यूम के जरिए से ही जो भी हमारी डिमांड्स होगी हम ब्रिटिशर्स तक लेकर जाएंगे, इसी को हम बोलेंगे। अगर हम डायरेक्टली ब्रिटिशर्स को अपनी डिमांड्स बोलेंगे तो वो हमें अरेस्ट भी कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ों तो। तो उन्होंने एक मीडियम बनाया है, ठीक है, किसके जरिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, उसका पार्ट ए ओ ह्यूम भी था और उसको यूज किया अपने मकसद के लिए। उस टाइम ब्रिटिशर्स ने उतना एक्स, ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इंडियन नेशनल जो इंडियन नेशनल जो बनाया गया था, इंडियन नेशनल मूवमेंट की जो फाउंडेशन हुई थी उस टाइम पे, या इंडियन नेशनल कांग्रेस जब बना, उनको ये नहीं लग रहा था कि उनको लगा था दो तीन साल तक रहेगा तो ये भी खत्म हो जाएगा, लेकिन उनको कहाँ पता था ये एक बड़ा सा ये बन जाएगा अब, ठीक है, वो मेन रीज़न बन जाएगा कि इसका इंडिपेंडेंस का, ठीक। The part the party's chief aim was to promote and secure civil rights for Muslims, ठीक है। इसका मेन एम जो था, इस पार्टी का मेन मकसद ये था, इन्होंने बोला कि हमें मुस्लिम्स के जो हैं राइट्स जो हैं, सिविल राइट्स फॉर मुस्लिम्स, उनको क्या करना है, किसी तरीके से सिक्योर करना है। क्योंकि जब ब्रिटिशर्स पूरा रूल चला रहे थे, उन्होंने बोला कि हमें मुस्लिम्स के राइट्स को सिक्योर करने के लिए हमें एक पार्टी बनानी चाहिए। मुस्लिम लॉज होते हैं, शरीयत लॉ होते हैं, बहुत सारी चीज़ होते हैं। जैसे कि ब्रिटिशर्स क्या करते, वो वहाँ पर उनको बोलते कि आप क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो जाओ, या कुछ ऐसे लॉज बनाते जो कि उनको फेवर नहीं करता, फॉर मुस्लिम्स के अगेंस्ट थे या हिंदूज के अगेंस्ट होते। तो उन्होंने बोला नहीं, हमें क्या करना है, हमें एक पार्टी बनाना है जिससे हम क्या करते हैं, अपने जो है मुस्लिम के जो राइट्स हैं उनको सिक्योर करना है। आ रही बात समझ? ये भी यहाँ पर बोला जाता है कि जो हिंदूज थे उस टाइम पे वो मतलब अपने हिसाब से चल रहे थे, वो ज़्यादा अटेंशन नहीं दे पा रहे थे मुस्लिम्स को। तो उन्होंने बोला कि नहीं, हमें भी एक अपनी पार्टी बनानी चाहिए। और इस पार्टी बनाने के बाद ये लॉयल रहते हैं ब्रिटिशर्स के। आप देखते रहो, अगर आप कहानी सुनोगे, एक्चुअली लंबी कहानी इसकी, ये बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, लेकिन ये लॉयल रहते हैं ब्रिटिशर्स के, यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट के लॉयल रहते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आगे देखते रहेंगे हम क्या क्या हो जाता है। लेकिन ये हिंदूज के साथ भी ठीक ठाक होते हैं, क्योंकि इनका मेन रोल रहता है किसमें, खिलाफत मूवमेंट में आगे हम पढ़ेंगे, और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, क्योंकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो ही हम पढ़ेंगे, नॉन नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का आइडिया तो आता है गांधी जी को करेंगे, लेकिन सबसे पहले उससे पहले क्या होता है, खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट होता है, और खिलाफत मूवमेंट ही पुश देता है किसको, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को। मतलब मेन कॉज जो होता है राइज किसका, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का, वो होता है खिलाफत मूवमेंट, क्योंकि खिलाफत मूवमेंट ऑलरेडी जो होता है उभर के आया होता है, खिलाफत मूवमेंट ऑलरेडी चल रहा होता है, और उसी के साथ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट होता है, वो फिर ऑल इंडिया मूवमेंट बन जाता है। तो यहाँ पर आप खुद आ, आ, आगे आगे देखेंगे किस किस तरीके से चीज़ें हो रही हैं। यहाँ पर फिलहाल आप देखो, to create among Muslims the feeling of loyalty towards the British government, ठीक है। तो ये क्या थे, ये एक्चुअली लॉयल थे किन के साथ, ब्रिटिशर्स के। डेफिनेटली अगर इनको पता था कि हमें मुस्लिम्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करना है, सिक्योर करना है, तो डेफिनेटली उनको लॉयल रहना ही पड़ेगा। ये नहीं कि ये आगे एक बात बोलेंगे ब्रिटिशर्स को और पीछे कुछ और प्रोपेगेंडा बनाएंगे, ठीक है, तो ब्रिटिशर्स को अच्छा नहीं लगेगा। एक तो इसको ये ये ऑर्गेनाइजेशन जो बनाई इसको भी खत्म करते और उनको भी अरेस्ट करके मारते। तो इनको किसी पर्पस के हिसाब से, उनका अपना पर्पस पूरा करने के लिए उनको वो स्टेप उस टाइम लेना पड़ा, ठीक है, क्योंकि ब्रिटिशर्स के भी एजेंट्स थे जो कि पता कर रहे थे कौन ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से है, क्या क्यों ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, किस किस तरीके से ये चल रहे हैं, ठीक है। बात समझ में आ रहा है? आपने बहुत सारी मूवीज में देखा भी होगा ब्रिटिशर्स के एजेंट्स भी होते हैं जो कि इंडियंस ही थे, उन वहाँ पर काम करते थे, उनको एक्स्ट्रा पैसे देते थे, फिर वो यहाँ की जो लोगों की बात होती थी वहाँ लेकर जाते थे, फिर ब्रिटिशर के कमांडर्स को बोलते थे, ठीक है, कि ऐसे ऐसे हो रहा आपके अगेंस्ट कोई प्रोपेगेंडा हो रहा है या बहुत सारी चीज़ें हो रही थी। आपने बहुत सारी मूवीज़ देखी होगी। एक मूवी है जो आमिर खान की है, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, लगान मूवी में आपने देखा होगा, बेस्ट मूवी है। वह हिस्ट्री खत्म करोगे फिर बताऊंगा मैं कौन सी मूवी आपको देखना है हिस्ट्री के ऊपर। चलो, to safeguard the political rights of the Muslims and to convey the same to the government, ठीक है, जो भी इनको प्रोटेक्ट करना था मुस्लिम्स के राइट्स को, और उन मुस्लिम्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए डेफिनेटली उनको कहाँ तक वो बात पहुंचानी थी, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट तक लेकर जाना था, क्योंकि ओवरऑल गवर्नमेंट कौन चला रहा था यहाँ पर, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को कंट्रोल कर रहा था। जो भी उनके राइट्स थे वो ब्रिटिशर्स के सामने लेकर जाते थे। ये अबाउट था मुस्लिम लीग के बारे में। यहाँ पर लास्ट पॉइंट मैंने लिखा, जानबूझकर मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ ये पॉइंट मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में, क्योंकि बच्चों के जहन में ज़्यादा मैक्सिमम ये रहता है कि जो मुस्लिम लीग के फाउंडेशन मोहम्मद अली जिन्ना ने डाली है, और इसका ऑप्शन होता भी है एग्जाम, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। मोहम्मद अली जिन्ना ने इसकी फाउंडेशन नहीं डाली हुई है। मैंने पहले ही बोला उसका नाम क्या था, आगा सलीमुल्लाह एंड आगा खान। तो इसने ज्वाइन कब किया, इसने सिर्फ ज्वाइन ही किया, ये एक पार्टी का फिर बाद में मेंबर बना। वो कब बना, 1913 में। क्वेश्चन पूछा जाता है who was the founder of, क्या बोलते हैं इसको, मुस्लिम लीग, आपको बोलना है आगा खान, मोहम्मद क्या बोलते हैं उसको, सलीमुल्लाह एंड आगा खान, ठीक है। और मोहम्मद अली जिन्ना कब ज्वाइन करता है, ये 1913 में करता है। ये कोई फाउंडिंग मेंबर नहीं होता, इतना आपको याद रखना। जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस तो बना है नाइनटीन हंड्रेड <coughs> सॉरी 1885 में, लेकिन गांधी जी ने पार्टिसिपेट, गांधी जी फाउंडिंग मेंबर था ही नहीं, फिर कब उसने उसके साथ ज्वाइन किया ये हम आगे देखेंगे जब गांधीयन फेज स्टार्ट होगा। एक्टिव पार्टिसिपेट कब किया गांधी जी ने पॉलिटिक्स में, ठीक है, ये हम आगे जानेंगे। आई होप यहाँ तक ये बात आपको अच्छे तरीके से समझ आई होगी जो मैंने यहाँ तक आपको ये बोला हुआ है, ठीक है। आगे देखते हैं और क्या है। हाँ, लॉयल, ये भी मैंने सेफ गार्ड, ये भी मैंने, हाँ ये दो बार आ गया, ठीक है। अब हमें पढ़ना क्या है, हम ये तो आगे 1906, अब हम जाएंगे सीधे किस पे, Surat Split पे। मतलब क्या होता है Surat Split का, ये हमें समझना है यहाँ पर। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आएगा। जल्दी से जल्दी थम्स अप करो, लाइक करो जल्दी से जल्दी, ठीक है। मैं ये पीता हूँ पानी, ठीक है। देखो मैंने क्या बोला अभी तक, मैंने आपको बोला नाइनटीन हंड्रेड सॉरी 1885, ठीक है। उसके बाद मैंने बोला सीधे 1905 की सिचुएशन मैंने आपको बताई। उसके बाद मैंने 1906 बोला मैंने आपको, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, उनको आपको याद रखना किस किस टाइम पे क्या हुआ था।
अब क्वेश्चन यहाँ पर क्या बनता है, क्वेश्चन बनता है नाइनटीन एटीन हंड्रेड एटी फाइव में, क्योंकि जब भी इंडियन नेशनल कांग्रेस बना, जो ही इंडियन नेशनल कांग्रेस बना तो उन्होंने डिसाइड किया कि हर साल हम सेशंस करेंगे। याद रखो हर साल हमें सेशन करना है, हर साल मतलब सेशन। ये 1885 में इसकी फाउंडेशन हुई थी इंडियन नेशनल मूवमेंट की, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की। लेकिन इन्होंने बोला सेशन तो हो गया था, जो पहला सेशन था वो कहाँ पर हुआ था, बॉम्बे में। उसका प्रेसिडेंट कौन था, डब्ल्यू सी बैनर्जी, बोला था ना मैंने। अब नाइनटीन सॉरी 1886 का आपको पता होना चाहिए, 1887 का पता होना चाहिए, 1888 का पता होना चाहिए। इसका मतलब आपको क्या करना है, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो जितने भी सेशंस हुए हैं उनके प्रेसिडेंट्स का नाम याद रखना है और किस लोकेशन पे हुआ है। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि गोपाल, क्या बोलते हैं उसको, गोपाल कृष्णा गोखले, ये किस सेशन का प्रेसिडेंट था, वो कौन सा सेशन था। बदरुद्दीन तैयब जी, ये तो फर्स्ट, ये ये तो प्रेसिडेंट रहा किसका, first president of from Muslims, किस में, इंडियन नेशनल क्या बोलते हैं कांग्रेस में, ठीक है। जो कांग्रेस सेशन हुआ था पहला मुस्लिम यही था जो प्रेसिडेंट रहा, लेकिन वो कौन सा सेशन था, कहां पर हुआ था। अरे बात, राज बिहारी बोस ये किसका, कहाँ का प्रेसिडेंट था, मतलब ये किस सेशन का प्रेसिडेंट था, ये पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। तो यहाँ पर मैं एक मिनट रुकता हूँ और आपको पहले वो दिखाता हूँ कि कौन कौन सा प्रेसिडेंट कहाँ पर था, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो अभी मैंने आप स्क्रीन पे लेकर आया हूँ मैं ये पेज, आप देख सकते हो सम इंपॉर्टेंट कांग्रेस सेशंस, कौन कौन सेशंस जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहले पांच आपको पता होना चाहिए, क्योंकि पहले पांच में अगर कोई सेशन से वो क्वेश्चन पूछता है वो पहले पांच में पांच में से पूछता है। सबसे पहला अगर आप देखोगे डेट यहाँ पर लिखा हुआ है 1885, ध्यान से देखो डेट क्या लिखा हुआ है 1885। आपको ये पता है वेन्यू कहाँ पर था, बॉम्बे में, ठीक है। प्रेसिडेंट कौन था, डब्ल्यू सी बनर्जी, ये पता है ना आपको, पहला आपको याद करना है। कितने डेलीगेट्स थे, 72 डेलीगेट जो यहाँ पर इसने मैंने मार्क किया हुआ है। यहाँ पर फिर से मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा जूम, 72 डेलीगेट्स थे, ठीक, ये आपको पता है। दूसरा सेशन जब इन्होंने डिसाइड किया कि हर साल सेशन करेंगे, जब 1885 में हुआ तो डेफिनेटली 1886 में हो जाएगा। 1886 में जो सेशन हुआ था वो कलकत्ता में हुआ था, याद रखना कलकत्ता में हुआ था सेशन। और उस टाइम का प्रेसिडेंट जो था दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन पूछा जाता है कि दादा भाई नौरोजी किस किस साल का प्रेसिडेंट रहा है, आपको बोला 1886, लेकिन वो लोकेशन कहाँ पर थी आपको बोलना है कलकत्ता में, ठीक है। और उस टाइम पे नंबर ऑफ डेलीगेट्स डेफिनेटली हर साल तो डेलीगेट्स बढ़ते जाएंगे, मेंबर्स बढ़ते जाएंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस। जैसे अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन आप बनाते हो उस ऑर्गेनाइजेशन साल भर साल क्या होता है, मेंबर्स तो बढ़ ही जाएंगे। अब कितने मेंबर्स बढ़े यहाँ पर हमें वो नहीं जानना है, वो ज़रूरी नहीं है यहाँ पर, वो पूछा भी नहीं जाता है और है भी नहीं एक्चुअल में कितने थे, बस इतना है कि डेलीगेट्स बढ़ गए थे। थर्ड आपको याद रखना है मद्रास में हुआ था, M A D R S, Madras में हुआ था एटी सेवन में, ठीक है। और इसका कौन था? बदरुद्दीन तैयब जी। बस यही मुझे यहाँ पर आपको एक्चुअली बताना था, क्योंकि ये पूछा गया है एग्जाम में, जो बदरुद्दीन तैयब जी हैं ये किस सेशन का प्रेसिडेंट था, आपको बोलना है ये मद्रास सेशन का प्रेसिडेंट था, जो हुआ था मद्रास में, कब? 1887 में। और ये कौन था? ये first Muslim president of Indian National Congress, first Muslim president of Indian National Congress. जब मैं कोई बात दो या तीन बार रिपीट करूंगा आपको ये समझना है कि वो एग्जाम में ऑलरेडी पूछा गया है, सी डी एस एग्जाम में, यू पी एस सी एग्जाम में, या जो भी पब्लिक सर्विस कमीशन एग्जाम्स होते हैं बाकी स्टेट्स में, वहां से पूछा गया है। बात समझ में आ रही है, ये भी याद रखो आप। उसके बाद एक और है 1888 इलाहाबाद सेशन, इलाहाबाद सेशन याद रखो, इलाहाबाद सेशन। अब ये इलाहाबाद सेशन मैं क्यों बोल रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ का जो फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट कौन रहा, जनरल आपके जहन में आ जाएगा फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट होगा ए ओ ह्यूम, नहीं वो फाउंडर था आईएनसी का, लेकिन प्रेसिडेंट कौन रहा उस टाइम का? डब्ल्यू सी बनर्जी। लेकिन फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट कौन था, उसका नाम था जॉर्ज यूल। पूछा गया है एग्जाम में, ये भी याद रखना है, जी ओ आर जी। जब मैं कल या परसों एमसीक्यू सेशन लेकर आऊंगा ना, आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। इसका नाम याद रखो जॉर्ज यूल, इसका नाम है first president, first English president, आपको याद रखना है। बात समझ में आ रही है, ये आपको याद रखना है। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो यहाँ पर हुआ था 1900, देखो 1896 में सेशन जो हुआ था, ये इसका प्रेसिडेंट कौन था, इसका नाम था रहमतुल्लाह, इसका नाम था रहमतुल्लाह। ये नहीं पूछा जाएगा कि रहमतुल्लाह, क्योंकि ये मैंने अभी तक नहीं देखा किसी पेपर में कि रहमतुल्लाह पूछा जाता है, लेकिन ये पूछा जाता है ये कौन सा सेशन था जिस टाइम वंदे मातरम को गाया गया था, ठीक है, वंदे मातरम का यूज किया गया था। आपको बोलना है वो कलकत्ता सेशन था 1896 का। तो कौन सा सेशन, वो फिफ्थ सेशन था, वन टू थ्री, हाँ फिफ्थ सेशन था जब गाया गया, क्या क्या किसको संग किया गया, आपको बोलना है first time Vande Mataram was sung. आपको ये आपको याद रखना है यहाँ तक, ठीक है। आगे मैं एक और चीज लेकर आऊंगा, रुको एक सेकंड, ठीक है। हाँ 1905, क्योंकि हमने 1905 पढ़ा है ना, तो 1905 के बारे में हमें पता होना चाहिए। 1905 में भी सेशन हुआ, 1905 में जो सेशन हुआ वो बनारस में हुआ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि 1905 में यहाँ से Partition of Bengal भी हुआ और उन्होंने यहाँ से सेशन भी किया था। देखो एक होता है स्पेशल सेशन और एक होता है एनुअल सेशन, दो सेशंस होते हैं, एक स्पेशल सेशन होता है, एक होता है एनुअल सेशन। एनुअल सेशन का मतलब जो हर साल इन्होंने रखा है कि हर साल करना ही करना है। और दूसरा मैंने क्या बोला, स्पेशल सेशन, कुछ इमरजेंसी अगर होती है ना स्पेशल सेशन होता है। जैसे यहाँ पर पार्लियामेंट की बात करें, इमरजेंसी होती है तो फिर क्या इमरजेंसी मीटिंग्स होती है। जैसे पिछली बार पाकिस्तान और इंडिया का ये हुआ था, लड़ाई हो गई थी बॉर्डर पे, तो क्या हुआ था उस टाइम कंटिन्यूअसली मीटिंग्स हो रही थी। आज से दो साल पहले ना, जनवरी फरवरी में जो दो साल पहले हुआ था, तो जब वो चौपर वहां पर गिर गया था, ठीक है, तो याद रखो उसको बोलते हैं वो इमरजेंसी मीटिंग्स होती है। एक तो होता है पार्लियामेंट के सेशन जो होते हैं, तीन सेशन जो होते हैं, ठीक है, मानसून सेशन होता है या बहुत सारे सेशंस होते हैं, ठीक।
समर सेशन होता है, मानसून सेशन होता है, ठीक, या विंटर सेशन होता है, तो वो तो सेशंस होते हैं, लेकिन कुछ इमरजेंसी सेशंस भी करते हैं ये। एग्जैक्टली वैसे आप याद रखें, मैं क्यों रिलेट कर रहा हूँ सो that आपको समझ में आ जाएगा कि स्पेशल सेशन और वो क्या होता है। तो यहाँ पर सिर्फ अभी हम किन सेशंस के ऊपर चल रहे हैं, वो हम चल रहे हैं सिर्फ जो एनुअल सेशंस इनके। तो 1905 का इनका अपना सेशन भी था, तो वो कहाँ पर हुआ था? बनारस में। प्रेसिडेंट कौन था? गोपाल कृष्णा गोखले। क्वेश्चन पूछा गया है कि गोपाल कृष्ण बनारस सेशन ऑफ 1905 उस टाइम कौन था, उस कौन था उस सेशन का प्रेसिडेंट? आपको बोलना उसका नाम था गोपाल कृष्णा गोखले। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो जितने भी सेशंस होते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस में फ्रॉम 1885 से लेकर 1947 तक गोपाल कृष्णा गोखले जो है वो कितने सेशंस का प्रेसिडेंट रह चुका है। अगर आपको याद होगा यहाँ पर मैंने क्या बोला, ये गोपाल कृष्णा गोखले याद रखो, गोपाल कृष्णा गोखले 1905 में, ये भी याद रखना, गोपाल कृष्णा गोखले 1905 में बनारस में। मैं वापस आ जाता हूँ गोपाल, हाँ क्या यहाँ पर कहीं पर गोपाल कृष्णा गोखले अभी नहीं है। दादा भाई नौरोजी सेकंड के, दादा भाई नौरोजी के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, दादा भाई नौरोजी याद रखें। देखो दादा भाई नौरोजी कहाँ पर था, नाइन सॉरी 1886 में दादा भाई नौरोजी था, और यहाँ पर क्या है 1906 में फिर से दादा भाई नौरोजी लाया गया। मतलब ये रखो आप याद, 20 साल के बाद दादा भाई नौरोजी आया हुआ है। तो याद रखो 1905 का जो सेशन हुआ था वो बनारस सेशन हुआ था, Banaras session of Indian National Congress of 1905। Who was the president? आपको बोलना है जी के गोखले, गोपाल कृष्णा गोखले जो था वो प्रेसिडेंट था। 1906 जो कलकत्ता सेशन हुआ था उस टाइम के कौन प्रेसिडेंट, आपको बोला दादा भाई नौरोजी। और 1906 में यहाँ पर क्या हुआ था, मुस्लिम लीग की फाउंडेशन भी हुई है। याद रखना। अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम देखो यहां पर the word Swaraj was first was used for the first time by the president. ये क्वेश्चन पूछा गया है कम से कम 4-5 एग्जाम्स में कि वर्ड स्वराज किसने यूज किया है, आपको बोलना है दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन ये नहीं आता, एक तो ये आता ही आता है कि वर्ड स्वराज किसने यूज किया, और इसके साथ ये भी पूछा जाता है कि किस session of Indian National Congress में जो कि दादा भाई नौरोजी स्वराज वर्ड का यूज करता है, आपको बोलना है Calcutta session of Indian National Congress. Dada Bhai ने दा, दादा भाई नौरोजी क्या करता है, इस एक वर्ड यूज करता है जिसको बोला जाता है स्वराज। समझ आया ये किसने वर्ड यूज किया है, स्वराज यूज किया है। अब यहां पर अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं सूरत सेशन। अभी हमने नहीं पढ़ा, अब हम स्टार्ट करने वाले हैं। सूरत सेशन जो है ये 1907 का है और इसका प्रेसिडेंट जो है उसका नाम था राश बिहारी घोष। राश बिहारी घोष, ये आपको याद रखना है, राश बिहारी घोष। देखो उसके बाद फिर से एक सेशन होता है 1908 का, इसमें भी राश बिहारी घोष, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है ना राश बिहारी घोष जो है एक ऐसा प्रेसिडेंट जो कंटिन्यूअसली दो कंसेक्यूटिव सेशंस में क्या रहता है, प्रेसिडेंट रहता है। और इसमें क्या होता है, Surat Split में क्या होता है, कांग्रेस और मॉडरेट्स का स्प्लिट होता है, ठीक है। अब देखो क्या होता है इस Surat Split में। यहां तक जो भी मैंने बात बोली है ना आपको, ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, ये हम मिस नहीं कर सकते, यहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है?
अब समझो मेन रीजन क्या था सूरत सेशन का। डेट आपको याद रखना है सेवन नाइनटीन जीरो सेवन, ईयर था नाइनटीन जीरो सेवन। उस टाइम का प्रेसिडेंट कौन था? राज बिहारी घोष, मैंने बोला, ठीक है, राज बिहारी घोष। लोकेशन कहाँ पर थी? River Tawi, river sorry river Tapi at Surat. Surat में रिवर तापी है, वहां पर इसकी लोकेशन, एग्जैक्ट लोकेशन बोला जाता है कि रिवर तापी एट सूरत। किसका? सूरत सेशन जो हुआ था। ये सूरत एक जगह है, याद रखना, सूरत एक जगह है, ठीक है। क्यों स्प्लिट? देखो Surat Split, सूरत सेशन या इसको जनरली नाम दिया जाता है Surat Split. Split किसका हुआ? ब्रेकअप हो रहा है। किसका ब्रेकअप हुआ? मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट का ब्रेकअप हो रहा है। इनके बीच में आइडियोलॉजिकल के बेसिस पे लड़ाई होती है। वो लड़ाई नहीं होती कि आपस में हाथापाई कर रहे हैं, ठीक है, तलवार लेकर आते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आइडियोलॉजी के बेसिस पे देखो आइडियोलॉजी क्या थी। ये बोल रहे हैं कि हम क्या करेंगे, मॉडरेट्स बोल रहे हैं कि हम जो क्या बोलते हैं, जो हम नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चला रहे हैं वो हम चलाएंगे बंगाल में, ये मॉडरेट्स का बोलना है। एक्सट्रीमिस्ट्स बोल रहे हैं नहीं बंगाल में ही नहीं, हम हर जगह पर चलाना चाहते हैं। इसका मतलब आइडियोलॉजी डिफरेंस देखो यहाँ पर आ रही बात समझ। तो जब इस तरीके से फिर बोला जाता है कि इस पर ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, मॉडरेट्स एक्सपेक्ट कर, एक्सट्रीमिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे कि तिलक को क्या बनाया जाएगा, प्रेसिडेंट बनाया जाएगा। लेकिन क्या होता है, वो किसको बनाते हैं, वो दादा भाई नौरोजी को प्रेसिडेंट बनाते हैं। आगे बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रहा है, आप देख लेना आगे आगे क्या होता है। लेकिन इतना आपको याद रखना है, स्प्लिट क्यों होता है पूछा जाता है, आपको बोलना है ये क्या है reason, because of difference in ideological difference के बेसिस पे ही क्या होता है, ये स्प्लिट देखने को मिल रहा है। अब क्वेश्चन यहाँ पर आता है कौन किसको निकालता है, क्या मॉडरेट्स एक्सट्रीमिस्ट को निकालते हैं, क्या एक्सट्रीमिस्ट मॉडरेट्स को पार्टी से निकालते हैं? डेफिनेटली पार्टी तो मॉडरेट्स की है, ठीक है, तो मॉडरेट्स एक्सपेल आउट करते हैं किसको, एक्सट्रीमिस्ट। ऐसे भी क्वेश्चंस देखने को मिल रहा है, वहां पर यह लिखा जाता है कि moderates were expelled by the extremists, option B होता है extremists were expelled by the moderates. तो क्वेश्चन उसका आंसर जो है वो है extremists were expelled by the moderates. ये आपको याद रखना है, इसलिए मैं यहाँ पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ कि स्प्लिट क्या हुआ था because of ideological difference. और दूसरा आपको याद रखना मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट्स जो है इनके बीच में क्या होता है, स्प्लिट होता है, ये अलग अलग हो जाते हैं, ठीक है। जब ये आ, मैंने बोला था ना आपको कि जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट इन्होंने स्टार्ट, सॉरी क्या बोलते हैं इसको, आ, आ, आप ये बोल सकते हो स्वदेशी मूवमेंट इन्होंने स्टार्ट किया, या आप बोल सकते हो कि बाइकआउट मूवमेंट स्टार्ट किया। फिर क्या हुआ, उन्होंने इनको सप्रेस किसने किया, ब्रिटिशर्स ने इनको क्या किया, सप्रेस किया, ठीक है। तो यहाँ पर इनको अरेस्ट किया जाता है, डेपोट डेपुटेशन किया जाता है इनको, इन लीडर्स को, मैंने कल बोला था आपको। लेकिन तिलक को कहाँ पर अरेस्ट करके कहाँ लेकर जाते हैं, तिलक को मंडाले जेल लेकर जाते हैं। ये जेल कहाँ पर होता है आपको बोलना है, ये बर्मा में, जिसको अभी का नाम जो है म्यांमार। बात समझ में आ रही है, किस जेल में इसको लेकर जाते हैं, आपको बोलना है मंडेला जेल में। किसमें, मंडेला जेल में। याद रखना इस जेल को, तिलक को मंडेला जेल में लेकर जाते हैं नाइनटीन जीरो मंडेला जेल में तिलक को लेकर जाते हैं 1906 में, और फिर इसको छः साल के बाद वहां से छोड़ा जाता है। अभी आप इतना याद रखना है इसको, ठीक है। आगे चलेंगे हम नाइनटीन जीरो, नाइनटीन जीरो मुझे एक्चुअली बोला था आपको 1911 मैंने बोला बोलना था यहाँ पर। देखो 1911 में क्या होता है, आप कितना याद रखो 1911 में क्या होता है, ये बोला जाता है कि cancellation of partition of Bengal करेंगे। 1911 में Partition of Bengal के कैंसिलेशन के बारे में बोला जाता है, तो दिल्ली दरबार लगाया जाता है। तो क्वेश्चन है यहाँ पर 1911 में क्या होता है, आपको बोलना है दिल्ली दरबार। लेकिन कौन सा दिल्ली दरबार? थर्ड दिल्ली दरबार। उससे पहले बहुत सारे दिल्ली दरबार लगते हैं, मतलब जब 1800s में 1700s में दिल्ली दरबार लगाया होता है तो थर्ड दिल्ली दरबार होता है। इसमें क्या होता है, यहाँ का उस टाइम का उस टाइम का 1911 का वॉइस राय कौन होता है, आपको याद रखना, उसका नाम था लॉर्ड हार्डिंग। याद रखना लॉर्ड हार्डिंग होता है इसका नाम, ठीक है। बात समझ में आ रही है? यहाँ का उस टाइम वाइस राय कौन होता है, आपको बोलना है लॉर्ड हार्डिंग, जो 1911 में हुआ था। इसमें बोला गया है कि cancellation of partition of Bengal. Question आता है कि किस डेट को बोला गया है cancellation of particle party partition of Bengal, आपको बोलना है 1911 वाले सेशन में बोला जाता है कि Partition of Bengal जो है वो कैंसिल करेंगे। ये बात आपको याद रखना है यहाँ पर। और इस सेशन को बोला जाता है, ये कौन सा था, ये था दिल्ली दरबार। बस इतना आपको इसमें याद रखना है, जहां से आपका एमसीक्यू बनेगा, ज्यादा इसमें घुसने की जरूरत नहीं है, ठीक है। 1900 देखो बीच में था 1909, 1909 में क्यों छोड़ रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर हमें एक्चुअली क्या पढ़ना है, हमें यहाँ पर पढ़ना है government of India act, Morley Minto reform हमें एक्चुअली पढ़ना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 हमें पढ़ना है, लेकिन वो हमें अभी नहीं पढ़ेंगे। हमें जब 1990, 1909 बहुत सारे वो हम एक ही बार लेकर आऊँगा, उसमें क्या क्या चेंज लाई गई, कौन कौन से रिफॉर्म्स किए हैं ब्रिटिशर्स ने, कौन कौन से चेंज, क्योंकि 10 साल के बाद वो लेकर आते थे रिफॉर्म्स को, ठीक है। आगे हम चलेंगे, यहाँ पर हमारे पास जो है मैंने लिखा है द गदर मूवमेंट, मतलब गदर पार्टी है ये, ठीक है। 1913 की मैं बात कर रहा हूँ। सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है गदर पार्टी का, वो क्या याद रखना है, वो रखना है इंपॉर्टेंट लीडर्स गदर पार्टी के कौन कौन से थे, यहां से क्वेश्चन बनता है। लाला हरदयाल, याद रखना लाला हरदयाल जो है वो क्या था, वो फर्स्ट प्रेसिडेंट, वो इंपॉर्टेंट लीडर था गदर मूवमेंट का, जो कि फॉर्मेशन हुई है 1913 में। उसके साथ एक और पर्सन है जिसका नाम था रामनाथ पुरी। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि important leader leaders who are associated with Ghadar movement, आपको बोलना Lala Hardayal, number second that is Ramnath Puri, ठीक है। अब इस इस मूवमेंट को कहां पर स्टार्ट किया गया था, इस पार्टी को कहां पर स्टार्ट किया गया था, आपको बोलना है इसको स्टार्ट किया गया था, ठीक है, यूएसए में, सैन फ्रांसिस्को। इसका हेडक्वार्टर कहां पर था, याद रखना सैन फ्रांसिस्को 1913 में इसको बनाया गया, ठीक है। स्टार्टेड सर्कुलर आज़ादी इन यूएसए, इन्होंने आज़ादी का सर्कुलर एक बनाया था यूएसए के अंदर, ठीक है। इन्होंने किसको फेवर किया था, स्वदेशी मूवमेंट को फेवर कर रहे थे। कहां से लेकर, वो कर रहे थे यूएसए से उन्होंने स्टार्ट किया, क्योंकि जब इंडिया में कोई भी रिवोल्ट होता था, कोई भी मूवमेंट चल रहा था, उसको बहुत सारे जो रेवोल्यूशनरीज होते थे वो काफ़ी एरिया से भी सपोर्ट करते थे इनको स्टार्ट कर। जैसे यहाँ पर अगर आप याद रखो लाला हरदयाल, ये कहाँ से चला रहा था इसको, ये चला रहा था स्वदेशी मूवमेंट को यूएसए से चला रहा था, ठीक है। एक तो मैंने लाला हरदयाल का नाम बोला, रामनाथ को पुरी का नाम बोला, जी डी कुमार भी पूछा गया एग्जाम, सोहन सिंह बकाना भी याद रखना है, तारकनाथ दास भी देखना आपको, क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं जो कि रिलेटेड हैं किसके साथ, गदर पार्टी के साथ। अगर आप एक टॉपिक कोई पढ़ रहे हो उसमें से हर एक इंफॉर्मेशन चाहिए चाहिए इसके हिस्ट्री में, इससे ज़्यादा नहीं, जितना मैं पढ़ा रहा हूँ उतना ही काफ़ी है, क्योंकि यहाँ पर ये जो मैंने पॉइंट लिखे हैं एग्जामिनेशन पॉइंट के, एग्जाम के पॉइंट्स हैं, सीधे याद रखना है। सोहन सिंह बकाना एंड तारकनाथ दास, ये हमेशा पूछा जाता है, who were the Sohan Sohan Singh Bhakna, आपको बोलना है ये एक गदर पार्टी का, गदर पार्टी के साथ रिलेटेड था। तारकनाथ दास ये भी गदर पार्टी के साथ रिलेटेड था। ये गदर क्या था जानना जरूरी है कि गदर क्या था। गदर एक रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप था, ये एक ग्रुप था, रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप, अरे बात समझ, ठीक है। हु एस्टैब्लिश्ड, इन्होंने क्या किया, एक हिंदू एसोसिएशन को एस्टैब्लिश किया इन्होंने, कब, 1913 में, जो कि पब्लिश कर रहे थे एक न्यूज़पेपर को पब्लिश कर रहे थे। क्वेश्चन आएगा कि जो गदर रेवोल्यूशनरी, गदर क्या था, आपको बोलना ये एक रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप एक था। इन ग्रुप्स, इन लीडर्स का मैंने नाम बताया, जो कि क्या, जिन्होंने क्या बनाया था, आपको बोलना इन्होंने एक हिंदू एसोसिएशन को बनाया था। वो हिंदू एसोसिएशन जो थी इनको, ये क्या करते थे, ये पब्लिश करते थे, क्या पब्लिश करते थे, एक न्यूज़पेपर पब्लिश करते थे, वीकली न्यूज़पेपर, डेली के बेस पे नहीं था, मंथली बेस पे नहीं था, वीकली न्यूज़पेपर। और उसी वीकली न्यूज़पेपर को इन्होंने क्या नाम या क्या रखा था, द गदर। याद रखना उस वीकली न्यूज़पेपर का नाम था द गदर, याद रखना आपको, ठीक है। ये द एक्चुअली यही था गदर। एक्चुअली गदर क्या था, गदर आपको बना एक रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइज ग्रुप था जो कि हिंदू एसोसिएशन के रिलेटेड था। ये पब्लिश कर रहे थे एक न्यूज़पेपर, वीकली बेस्ड न्यूज़पेपर था, जो कि जिसका नाम क्या था, द गदर। और ये कौन, किसने किया था स्टार्ट, आपको बना लाला हरदयाल, स्पेशली लाला हरदयाल रिलेटेड है, ठीक है, लाला हरदयाल ने। अगर क्वेश्चन आएगा कि द गदर के साथ कौन सा रिलेटेड, आपको बोलना लाला हरदयाल। वहां पर सोहन सिंह बकाना भी होगा, तारकनाथ दास भी होगा, लेकिन अलग अलग ऑप्शंस में अगर तीनों होंगे अलग अलग तो ला, लाला हरदयाल में करना है। अगर आपको लिखा होगा both A and B C तो आपको फिर ढूंढना है वहां पर। बात समझ में आ रही है क्या हुआ था, ठीक है। अब ये पार्टी जो है गदर पार्टी, ये कैसे इनकरेज हुआ था, ऐसा मूवमेंट जो उन्होंने स्टार्ट कर रहे थे रेवोल्यूशनरी मूवमेंट कहाँ पर, यूएसए में। फिर उन्होंने एक न्यूज़पेपर स्टार्ट किया जिसका नाम रखा द गदर वीकली न्यूज़पेपर। अब ये कहाँ से इनकरेज, इनकरेजमेंट भी मिलनी चाहिए, जैसे आप एग्जामिनेशन के लिए तैयारी करो, आपको कोई इनकरेज कर रहा होगा, आपको इनकरेजमेंट मिल रही होगी, ठीक है। तो एग्जैक्टली वैसे इनको इनकरेजमेंट मिला है, दैट मीन्स ये इनकरेज किससे हुए थे, दो इंसिडेंट्स होते हैं। एक है, एक इंसिडेंट का नाम है KOMAGATA MARU incident most important है, KOMAGATA MARU incident और वर्ल्ड वार फर्स्ट के इंसिडेंट से क्या होते हैं ये, ये इनकरेज होते हैं। अब ये KOMAGATA MARU incident क्या है, एक इंटरेस्टिंग इंसिडेंट है, ये मैं कल बताऊंगा। ये कामोगाटा एक्चुअली ये शिप का नाम है, ठीक है। ये एक इंसिडेंट होता है जहां पर उनको फेंका जाता है शिप से बाहर, ब्रिटिशर्स बाहर फेंकते हैं उनको और वो मरते हैं, मतलब जो भी, जो भी सिख होते हैं पंजाब के, ठीक है, जब वो कनाडा जाते हैं। मैं बताऊंगा ये कहानी आपको कल। I hope यहाँ तक आपको ये पूरा समझ आया है। अगर आपको समझ आया है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करो और जो है हर एक कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि आपको ये सेशन कैसा लगा और साथ-साथ आप इसको लाइक भी करो। Thank you so much for watching me.